नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel stock market Vedas में। आज हम बात करने जा रहे हैं Reliance Power के बारे में। Reliance Power जो कंपनी है वो अनिल अंबानी का है। तो एक तरह से अभी इसमें ना बहुत अच्छी न्यूज़ आई है। ये बात दोबारा आपके लिए मैं बता दे रहा हूँ। न्यूज़ क्या था कि वन टेन सेटलमेंट हो रही है और आईसीआईसीआई बैंक के साथ। तो ये न्यूज़ जब से आया ना तो इसमें रोज़ का पाँच परसेंट सर्किट मार दे रहा है। दबाव कब देखने को मिल रहा है? जब निफ्टी में थोड़ा दबाव हो तो इसमें दबाव देखने को मिलता है, मगर नहीं तो पाँच परसेंट का सर्किट मारता है। तो जैसे कल थोड़ा दबाव था, परसों पाँच परसेंट का सर्किट था और आज भी जो है पाँच परसेंट का सर्किट मार दिया है और तेईस पॉइंट एटी फाइव पे ट्रेड कर रहा है। और अभी जो है ना अट्ठाईस लाख फोर्टी थ्री थाउजेंड शेयर्स ना प्लेस्ड हुए हैं बाइंग के लिए। मतलब कल जब मार्केट ओपन होगा ना तो पहले इतने शेयर्स ना बाइंग होंगे। तो एक तरह से बहुत अच्छा ट्रेंड देखने को मिल रहा है। चैनल पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा कि हम पूरा आपको ना डिटेल में बताते हैं। और टेक्निकल्स की बात किया जाए तो एक तरह से ये रहा टेक्निकल्स। यहाँ पे हमने बताया था एक थोड़ा रिवर्सल है और ये जो दबाव आया था ना, ये वाला रेड कैंडल, ये दबाव सिर्फ कल निफ्टी की वजह से आया था। आज भी निफ्टी दबाव है मगर ये दबाव इसमें नहीं आया और ये ट्रेंड अभी रिवर्सल है। अभी जो है ना पहला टारगेट हमारा ये जो 24.40 तक का, ये देखने को अभी जब बहुत जल्द देखने को मिल सकता है। और अभी 23.85 पे ट्रेड कर रहा है और पाँच परसेंट का सर्किट मार दिया। ये पाँच परसेंट का सर्किट है, नहीं तो आज ना ये कम से कम दस परसेंट तक का देखने को मिल सकता था अगर प्राइस बैंड इसमें नहीं होता तो। अभी इसमें ये ये अगर ब्रेकआउट कर देता है ना तो फिर बाद में हमको ना पहला दूसरा टारगेट जो रहेगा वो दूसरा टारगेट ना ट्वेंटी नाइन तक का देखने को मिल सकता है। जी हाँ दोस्तों, दूसरा टारगेट ट्वेंटी नाइन तक का ये दूसरा टारगेट देखने को मिल सकता है। अभी इसमें क्या है ना, पहले ये एक हडल बनाएगा। हडल मतलब कि जैसे कि थोड़ा सा ना यहाँ पे आकर प्रेशर आ सकता है, कई लोग प्रॉफिट बुक करने लग गए हैं क्योंकि नाइनटीन से लेकर ट्वेंटी फोर तक एक बार चांस मिला है। और तो आपको पता ही है पेनी स्टॉक में क्या होता है, कई लोग ना हज़ार हज़ार क्वान्टिटी शेयर्स करते हैं, दस हज़ार पचास हज़ार शेयर्स करते हैं, तो एक बार ना वो प्रॉफिट बुक करते हैं। तो एक थोड़ा सा हडल यहाँ मिल सकता है, मगर ये हडल जब निकल जाएगा ना तो फिर दूसरा टारगेट ट्वेंटी एट ट्वेंटी नाइन तक का देखने को मिल सकता है। बाई सेल का कोई रिकमेंडेशन नहीं है। चैनल पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा। धन्यवाद, जय हिंद।